हेलो एवरिवन वेलकम बैक तो साइंस विडियो सेशन तो फ्रेंड्स आज के इस पार्टिकुलर वीडियो में हम लोग इस पहले हम लोगोंने चैपटर 13 जो के कोशिश करेंगी ठीक है इसी के साथ हम लोगों का 5 chapter complete हो जाएगा total 13 chapter में से हम लोग 5 chapter को complete कर लेंगे मैं कोशिश करूँगी कि इसके बाद एक और chapter bio का क्योंकि bio का सिर्फ और सिर्फ एक ही chapter हुआ है जो कि है chapter 5 तो मैं कोशिश करूँगी कि chapter 5 के साथ साथ एक और चैप्टर में इसके करा देती हूं आप लोगों के मीटरम एक्जाम होने से पहरे चैप्टर 6 ठीक है तो इसके साथ हम लोगों का 6 चैप्टर टोडल कंप्लीट हो जाएगा दो दो चैप्टर सारे पोर्शन से हो जाएंगे केमिश्ट्री के भी दो चैप्टर और कब होने वाला है किसी किसी का होने वाला भी होगा 15 आज के डेट में होने वाला भी होगा तो आप लोगों का मीटरम एक्जाम कब होने वाला है यह पताईएगा मुझे कमेंट सेक्शन में बताईएगा ठीक है तो उसी के एकॉर्डिंग मैं कोशिश करूंगी कि जल्दी ड किस तरह का अच्छान को देख लेते हैं तो इसके अलाबा और कोई धूर्णने की जरूरत नहीं है हाँ last time में आपको PYQs भी करना है PYQs करने से आपको ये पता चलेगा कि भी बोर्ड किस तरह का question arrangement करती है किस तरह से वो question देती है ठीक है तो इसके लिए PYQs भी करना जरूरी है लेकिन अभी नहीं बाकी जो भी questions है वो NCRT exemplar ने आपकी book में से ले रखा है उसके अलावा औ आपकी हर chapter से ठीक है तो इतने सारे questions आपके लिए more than enough होने वाले है मैं ये फिर से बता लिया है ठीक है तो बिल्कुल भी panic नहीं होना है कि अच्छे से तैयारी नहीं होड़ी है अगर आप इतने questions कर लेते हो तो ये आपके लिए काफी है ठीक है चलो आज का session हम लोग स्टा beyond two meter आपको क्या करना है आपको question को सबसे पहले ध्यान से पढ़ना है कि question में क्या पूछा जा रहा है जब तक आप question को नहीं समझ पाओगे ना answer करने में गलती होगी आपसे तो सबसे पहला काम आपको क्या करना है जब भी आप exam दोगे तो सबसे पहले आपको instruction अच्छे से follow करना है instruction को अच्छे से read out करना है उसके बाद पहले सारी questions को देख लीजे फिर question स्टार्ट किजिए solve करना और हर question को हम अच्छे धंग से पहले पहले समझेंगे और तब start करेंगे copy लिखना तो यहां पर क्या कह रहा है a person cannot see distinctly objects kept beyond 2 meter दो मीटर के दूर जो भी object रखा हुआ है वो उसे नहीं देख सकता है this defect can be corrected by using a lens of power तो यहां पर इस से क्या hints मिल रहा है हमें कि दो मीटर से दूर यानि कि उसकी distance vision उसका distance vision जो है वो खराब है है ना उससे सिर्फ उस नजदीक की च 2 meter तक की distance की चीजें दिखाए दे रही है infinity पर रखे ओवी object नहीं दिखाए दे रही है infinity की चीजें नहीं दिखाए दे रही है that means कि उसे distant vision का problem है यानि कि किस condition में ऐसा होता है किस defect में ऐसा होता है मायोप्या में nearsightedness नस्दीक देखने की बिमारी दूर का नहीं दिखाए रहा है उस्धिक का दिखाई दे रहा है that is he is suffering from myopia तो myopia में क्या होता है myopia में हम ठीक करने के लिए कि कौन सा lens use करते हैं distant vision खराब है तो यानि कि diverging lens की जरौत होगी तब ही तो वह race को diverge करके हमारी आउंकों तक देती है ताकि हम दूर तक देख सकेई तो इस condition में हम concave lens का use करते हैं and concave lens के लिए का जो power होता है वो positive होता है या negative होता है तो negative होता है तो इस option में से हम positive वाले को eliminate कर देंगे क्योंकि हमें चाहिए concave lens, concave lens का power negative होता है अब because ये two meter जो distance दिया हुआ है ये क्या है यू है या भी है image distance है या object distance है तो हमेशा याद रखने के लिए मैंने कहा था कि myopia के case में जो far point दिया हुआ होता है उसको हम image distance मानते हैं और यू object distance क्या लेते हैं उसका original far point जो होता है नॉर्मल आई का जो far point होता है वो लिया जाता है यानि कि यहाँ पे इस condition में u की value क्या हो जाएगी? u हो जाएगा infinity and v क्या हो जाएगा? minus because i आँख के सामने image बने इसलिए negative में होगा minus 2 meter अब इससे आफ focal length निकाल होगे 1 by f is equal to 1 by v minus 1 by u minus 1 by u हो जाएगा 1 by v कितना है? minus 2 है is equal to minus 1 by minus 2 minus 1 by infinity infinity से जब भी हम divide करते हैं तो 0 हो जाता तो यह तो 0 हो गया जाएगा 1 by minus 2 यानि के f is equal to कितना हो जाएगा? minus 2 इसलिए power is equal to क्या हो जाएगा? 1 by f होता है तो 1 by minus 2 इसका power हो जाएगा अब 1 by minus 2 को जब हम solve करेंगे 1 में 2 से divide करेंगे तो क्या हो जाएगा? 0.5 diopter minus किस option में minus 0.5 diopter दिया हुआ है? option बर b correct हो जाएगा तो इस तरह से आपको numericals के question आपको multiple choice questions में दिये जा सकते हैं हमेशा ध्यान में रखना है कि मायोपिया के case में हम u की value infinity लेंगे v की value जो दिया हुआ है वही होगा और उससे हम focal length निकालेंगे फोकल निकालने के बाद power निकालेंगे बिल्कुल भी जल्दिबाजी नहीं करनी है आप यहां पे सीधे आप यहां पे minus 0.2 नहीं करोगे गलत हो जाएगा solve करेंगे और तब option select करेंगे ठीक है next question देखिए a student sitting on the last bench can read the letters written on the blackboard but is not able to read the letters written in his textbook वो दूर का पर पा रहा है blackboard पे लिखा हुआ पर पा रहा है नजदीक की चीज़े उसको नहीं दिखाई दे लिए वह अपनी test book को नहीं पर पा रहा है तो उसे कौन सा विजन होगा कौन सा डिफेक्ट है उसे दूर की चीज़े दिखाई दे रही है नजदीक का नहीं दिखाई दे रहा है है ना यानि के उसे farsightedness है farsightedness मतलब क्या hypermetropia है है ना hypermetropia के classes में ऐसा होता है तो नजदीक पे focus करने के लिए हमें कौन सा lens चाहिए भई हमें convex lens चाहिए होता है और इस condition में उसे नजदीक की चीज़े दिखाई क्यों नहीं दे रही है क्योंकि उसका जो near point होता है वो दूर चला जाता है तो दूर जाने को क्या कहते है अब option देखिए option में क्या कर रहा है which of the following statement is correct correct statement बताना है first है the near point of his eyes has receded away receded away मतलब दूर चला जाना तो यह ही तो हो रहा है यहां पर option और बाक्य option भी देख लीजिए the near point of his eyes has come closer to him तो यह तो नहीं होता है close नहीं होता है बलकि दूर चला जाता है the far point of his eyes has come closer to him यह भी गलत है far point close नहीं होता है far point closer कब हो जाता है किस condition में मायोपिया के case में तो अगर यहां पर मायोपिया का case होता यह उसे blackboard पे लिखिवी चीज़े नहीं दिखाई दे रही है but he is able to read the letter in his text book तो option C correct होता देख है far point of his eyes has receded away यह भी गलत हो जागा option A will be correct चलिए next question देख लेते हैं अब प्रिस्म में ABC with BC as base यहां पर ABC एक प्रिस्म दिया हुआ है is placed in different orientation a narrow beam of white light is incident on the prism as shown in figure 11.1 तेक है यहां पर figure जो दिया हुआ है उस तरह से एक narrow beam incident की जारी है in which of the following cases after dispersion the third color from the top corresponds to the color of the sky अब इस prism को हम किस तरह से रखेंगे कि एक narrow beam जब हम incident करते हैं तो उसके dispersion के बाद जो हमें ray मिलेगी उसमें उपर से third position पर sky का color होना चाहिए that is blue color तो ऐसा कब होगा normal case में जब हम इसे सीधा रखते हैं इस तरह से जब हम इसे इस तरह से रखेंगे तो उपर red होता है विप gold नीचे से उपर की तरफ बनेगा v, i, b, g, y, o, r नहीं तो इसमें third position पर क्या बन रहा है r, o, y yellow यानि कि उपर से third position पर yellow हो रहा है नीचे से third position पर blue है तो that means कि हम इसे अगर पलट के रख देते हैं तब ये blue उपर से third position पर नहीं आ जाएगा आ जाएगा है ना तो इस तरह से हम अगर इसे पलट के रखते हैं तो कुछ इस तरह का dispersion होगा इस तरह का dispersion होगा और तब हमें जो ये pattern मिलेगा तो इस पर उल्टा pattern हमें मिलेगा उपर से नीचे की तरफ विप गयो V, I, B, G, Y, O, R तो third position पर हमें blue color मिलेगा इसलिए option second correct हो जाएगा ठीक है next question देख लीजिए at noon the sun appears white as दोपहर के time में sun white क्यों दिखाई देता है इसके पीछे क्या reason है क्योंकि दोपहर के time में जो sun है वो बिल्कुल हमारे उपर होता है हमारे सर के उपर होता है एकदम इसके जो distance होती है वो earth से बिल्कुल कम होती है जिसकी वज़ा से light जो आ रही होती है वो list scattered हो पाती है कम scattering हो पाती है इसकी वज़ा से यह हमें white color दिखता है पूरी की पूरी वीम हम तक पहुंच रही होती है और यह हमें white दिखाई देता है तो क्या reason हो जाएगा light is list scattered option a correct हो जाएगा next question which of the following phenomena of light are involved in the formation of a rainbow rainbow formation में कौन सा phenomenon involved होता है तो rainbow formation कैसे होता है एक कोई drop है rain drop जब sunlight इस पर पढ़ती है तो सबसे पहले तो भई reflection होता है reflection होने के पाद इसका under dispersion हो जाता है फिर dispersion होने के पाद अंदर ही फिर से यह reflect back करती है और तब जाकर कि पहला reflection उसके बाद dispersion और तब internal reflection तो यह किस option में है option number C reflection, dispersion and internal reflection total internal reflection यहाँ पर नहीं होगा तो यह ध्यान रखिएगा internal reflection वाला option हमें चोज़ करना है option number C will be correct next question देख लीजिए twinkling of stars is due to atmospheric twinkling of stars किसकी वज़ा से होता है atmospheric reflection की वज़ा से होता है है ना तो dispersion of light नहीं हो जाएगा reflection of light by different layers of varying refractive index option number B will be correct next question देख clear sky appears blue sky के color blue हमें किसकी वज़ा से दिखाई देता है due to scattering of light तो scattering किसकी वज़ा से होती है blue light gets absorbed in the atmosphere बिल्कुल सही ultra valid radiation are absorbed in the atmosphere ये नहीं होगा violet and blue lights get scattered more than lights of all other colors by the atmosphere बिल्कुल सही ये सही है blue light absorbed तो होती है लेकिन फिर वो scattered भी तो होती है तो scattering की वज़ा से हमें blue color दिखाई देता है ना तो ये option नहीं होगा option number C correct answer है appropriate answer है D option में का कहा रहा है light of all other colors is scattered more than the violet and blue color ये बिल्कुल गलत है list scattering होती है all other colors की rather than violet and blue color तो option C will be correct next question next question है which of the following statement is correct regarding the propagation of light of different colors of white light in air propagation of light के cases में इसमें से बताना है कि कौन सा correct है red light moves fastest blue light moves faster than green light तो friends आपको पता होना जीए कि wavelength का speed पे कोई फर्क नहीं परता है यहां पे white light में जो seven colors होते है उसकी wavelength अलग अलग है पर सबकी speed बिल्कुल same है क्योंकि medium change नहीं हो रहा है जब medium change होगा तभी speed पे effect पड़ता है यहां पे air से काच में इंटर करी prism में इंटर करी और prism में इंटर करने के बाद white light क्या हो रही है air में फिर से वापस से plot रही है तो air में जा रही है सब की light air में ही जा रही है इसलिए speed बिल्कुल same है wavelength अलग-अलग है जिसके वज़े से अलग-अलग bending होती है अलग-अलग angle पे bend करते हैं तो इसलिए यहां पे propagation of light पे कोई effect नहीं पड़ता है वह same speed से जा रही है red light move fastest थोड़ी है इसकी वज़ा से ऐसा हो रहा है यह गलत है glue light most faster तो fasting वाला कोई movement वाला कोई यहां पे option सही नहीं होगा option C क्या है all the colors of the white light move with the same speed बिल्कुल सही है सारी के सारे colors same speed से move कर रहे है option C बिल्कुल correct है option D क्या कर रहा है yellow light moves with the mean speed as that of the red and the violet light बिल्कुल गलत है यह जो pattern हमें मिलता है वह speed की वज़ा से नहीं मिलता है wavelength की वज़ा से मिलता है speed सब की सब same रहती है option C सही हो जाएगा next question देखिए the danger signals installed at the top of tall buildings are red in color danger signal red होते है this can be easily seen from a distance because among all other colors the red light क्यों दूर तक दिखाई दे पाता है red color हमें क्योंकि वह कम से कम scattered होता है क्योंकि इसकी wavelength बहुत highest होती है visible spectrum में सबसे highest wavelength किसकी होती है red light की होती है इसलिए यह least scattering होते है यह least scattering होते है तो option देख लेते है is scattered the most most नहीं होगा गलत होगा is scattered the least by smoke or folk बिल्कुल सही is absorbed the most यह गलत यह गलत option number B will be correct least scattering होती है smoke and folk की वज़ा से इसलिए यह दूर तक हमें दिखाई दे पाता है option ठीक है चलिए next question देख लेते है which of the following phenomena contributes significantly to the radius appearance of the sun at sunrise or sunset sunrise or sunset की time में radius appearance क्यों दिखाई देता है हमें किसकी वज़ा से due to scattering of light की वज़ा से तो option B will be correct next है the bluish color of water in deep sea is due to bluish color deep sea का bluish color किसकी वज़ा से दिखाई देता है हमें यह भी scattering की वज़ा से होता है तो यह भी scattering हो जाएग option C will be correct हो जाएगा next question है when light rays enter the eye most of the refraction occurs at the most of the refraction यह बिल्कुल NCRT के सीदी सीदी लाइनिया पे दिया हो है most of the refraction occurs at the कहां पे most of the refraction होता है किस पार्ट पे? outer surface of the cornea option B will be correct यही refract करके eye lens को देता है तो option B correct हो जाएगा next question देख लेते है the focal length of the eye lens increase when eye muscles focal length कब increase होता है जब eye lens relax करेगी relax करेगी तो यह इस तरफ खींचेगी यह इस तरफ खींचेगी जिसकी वज़े यह जो eye lens है यह थिन होगा और जब थिन होगा तो curvature कम हुआ curvature कम होगा तो focal length बढ़ेगा तो eye lens क्या करती है? रिलाक्स करती है और lens thinner हो जाता है option A correct इस condition में हम दूर का देख पाते है तो इस condition में जब focal length increase हो रहा है देख पाते है नजदी की चीज़ों को देख पाते है तो यह option गलत है person with hypermetropia can see nearby object यह भी गलत है person with myopia can see nearby objects clearly बिल्कुल सही person with hypermetropia cannot see distant object clearly यह गलत है option C correct हो जाएगा myopia में क्या होता है nearby object clear रहता है and hypermetropia में distant object clear रहता है next question अब यहां से short answer type question start हो जाता है draw ray diagram it's showing myopic eye and hypermetropic eye myopic eye का आपको ray diagram बताना है तो हम क्या करेंगे इसमें क्या होता है myopic eye में जब हम दूर की चीज़े देखते हैं जब हम distant object देखते हैं तो distant object की image बनती है वो कहां बनती है retina के आगे ही बनने लगती है retina के आगे ही बनने लगती है जिसकी वज़े से हमें दिखाई नहीं देता है तो इसका किस तरह से बनेगा यह रहा यह रहा cornea यहां पे है lens यहां से distant vision के हम सीधा line एक खीचेंगे यहां पे near point हो जाता है far point जो हो जाता है near point हो जाता है और यहां पे normal near point है तो near point जो होता है वही उसका far point बन जाता है तो दूर से जब ray आ रही होती है तो इस condition में क्या होता है कि यह जब दूर से आ रही है light इस पे परती है दूर से आ रही light जब इस पर परती है तो ये पहले ही diverge converge हो जाती है पहले ही इस retina पहले ही converge हो जाती है जिसके वज़़ से हमें दिखाई नहीं देता है यह ना hypermetropic eye में क्या होता है nearby objects जो होते हैं उनकी image retina के पीछे बनने लगती है behind the retina जिसके वज़़ से हमें नहीं दिखाई देता है तो इसका क्या करेंगे हम कैसे बनाएंगे एक सीधी line खीचेंगे hypermetropic eye के case में क्या होता है near point जो होता है वो दोड़ चला जाता है नजदिक की चीज़े नहीं दिखाई देती है near point यानि 25 cm पर कोई चीज रखाऊ है तो वो नहीं दिखाई देगा उसका point आगे बर जाता है near point further away हो जाता है यहां पर दिखाई देता है और नजदिक की चीजे जब हम देखने की कोशिश करते हैं तो इसलिए नहीं दिखाई देता है क्योंकि नजदिक की चीज़ों की जो image बनती है वो retina के पीछे जाकर के बनने लगती है जिसकी वज़े से हमें नहीं दिखाई देता है तो यह दोनों डाइग्राम आपको यहां पर बना देना है, ओके सिर्फ डाइग्राम नहीं बनाना है, यह बात हैं दिखनी है कि distant object की image in front of the retina बनने लगती है, nearby object की hypermetropia के कैस्मिका होता है, nearby object की image retina के पीछे बनने लगती है, जिसके वज़ा से हम नहीं देख पाते हैं, ओक तो यह रहा डाइग्राम इस तरह से बना लोगे आप, ओके, next question, a student sitting at the back of the classroom, classroom के पीछे बैठा हुई है, cannot read clearly the letters written on the blackboard, what advice will a doctor give to her, अब यहां पर यह देखो, MC quiz में क्या question था, और यहां पर क्या question है, यहां पर direct उसका opposite है, यहां पर जो student बैठी हुई है, उसे, वो classroom में बिल दिखा हुआ नहीं दिखाई दे रहा है, blackboard नहीं दिखाई दे रहा है, तो उसे क्या advice करेगी doctor, उसके लिए, तो उसे कौन सी condition है, कौन सा artifact है, myopia, मायोपिय में क्या होता है, दूर की चीज़े नहीं दिखाई देती है, नजीक की चीज़ें दिखाई देती है, near sightedness नजीक लगाना चाहिए, जो की diverging lens है, diverge करती है light rays को, है न, तो यह diverge करके दूर तक light को fake ती है, और तब हमें दूर की चीज़ें दिखाई देती है, इसका ray diagram कैसे बनेगा, ठीक है, यह eye lens है, यहाँ से एक सीधी line पहले हमें खिच लेना है, उसके बाद, अब यहाँ से, यह रहा इसका near point, तो दूर से जब भी कोई आ रहा है, यहाँ पर इसके correction claim क्या करेंगे, यहाँ पर, concave lens लगाएंगे, concave lens क्या करेंगी, diverge करके देगी, है न, तो इस तरह से आईगी light, इस तरह से light आईगी, यह lens पर diverge करके देगी, इस तरह से diverge करके देगी, तब जागर के पर फोकस होगा। पहले यह द्याइवर्ज करके देएंगी जिसकी cket iMais लाइ्ट यहां पर पड़ेगी इसके फार पॉंट पे हमें जहां तक दिखाए दे कर दे रहा है हमें वहीं पर चीजह देंगी तो इसका थो नियर पॉंट है यह यहीं पर इसकी इमेज बनेगी और हम देख पाएंगे इस तरह से ठीक है तो इस तरह से आपको बना लेना है चलिए नेक्ट क्वेश्चन देख रहेते हैं यह देखें क्वेश्चन आंसर देख लेजिए इसका इस स्टुटेंट इस सफरिंग फ्रों मायोपिय और नियर साइटेजनेस बिकाज ही ओके यहां पर है तो यहां पर शी हो जाएगा बिकाज सी कैन नौट सी इस स्टैंट अब्जेक्स क्लिर ली डॉक्टर वी अड्वाइ इमेज ओके यह गलत है डाइगराम कंकेव लिंस का डाइगराम आप यहां पर बनाओगे जो पहले मैंने दिखाए था अभी है ना वो डाइगराम यहां पर बनेगा यह गलत है यहां पर कंकेव लिंस लगेगा और यहां से रेज आ रही है और तब वो डाइवर्ज होगी ठीक है? चलिए. Next question है, How are we able to see nearby and also to stand objects clearly? हम दूर की चीज़ों को और नजदेक की चीज़ों को कैसे देख पाते हैं? ये बताना है. तो कैसे देख पाते हैं? Due to the ability of adjustment. Power of accommodation की वज़़ से हम देख पाते हैं. Lens के अंदर जो ability होती है, Power of accommodation की focal length को adjust करने की, चीज़े हमें दिखाई देती हैं, अजदिक की चीज़े दिखाई देती हैं, है ना? और ये सारी चीज़े होती ही किसकी वज़़ज़ से हैं? Ciliary muscles की वज़ज़ से. Ciliary muscles जब relax करती हैं, तो हम distant vision देख पाते हैं, दूर की चीज़े देख पाते हैं, तो हम दूर की चीज़े को देख पाते हैं, क्योंकि इस टाइम में क्या होता है? focal length decrease हो जाती है, curvature increase हो जाता है, power increase हो जाता है, इस condition में curvature यहां पे कम होगा, power भी कम होगा, power कम तो हम दूर की चीज़ें को देख पाएंगे, power ज्यादा तो हम दूर की चीज़ें को देख पाएंगे, Okay, तो बस यह ही लेक देना है आपकोते हैं We are able to see nearby, and also the distant object clearly due to the ability of the lens to adjust its focal length, which is known as Power of Accommodation When the ciliary muscles are relaxed, the eye lens becomes thin, and its focal length increases This enables us to see the distant objects clearly Just opposite, when the ciliary muscles are contracted, the eye lens becomes thicker, and its focal length decreases this enables us to see the nearby objects clearly ठीक है next question a person needs a lens of power minus 4.5 diopter for correction of her vision what kind of defect in vision is she suffering from अब इसे कौन साथ defect है तो look at this यहाँ पर power negative है negative power होने का क्या मतलब है कौन सा lens होगा concave lens होगा concave lens किसके लिए यूज किया जाता है myopia के लिए तो that means she is suffering from myopia यह first का answer हो गया second क्या कह रहा है what is the focal length of the corrective lens अब इसका focal length निकालना है यहाँ पर power दियावा है B का option किस तरह से बनाएंगे यहाँ पर power दियावा है minus 4.5 इसलिए focal length क्या हो जाएगा 1 by P यानि 1 by minus 4.5 okay is equal to इसे आप cut करोगे यह हो जागा 10 by minus 45 जब आप इसे solve किजिएगा यह हो जागा 0. यहाँ पर minus 0.45 तो 90 फिर 10 बचगा 45 तो 90 तो इतना answer 0.22 meter जब हम इसे centimeter में convert करेंगे तो 100 से multiply करेंगे तो यह हो जागा 22 centimeter यह आपका answer हो जाएगा 3rd है What is the nature of the corrective lens तो कौन सा lens है Concave lens दीक है चलिए next question यह रहा answer Okay How will you use two identical prism so that a narrow beam of white light incident on one prism emerges out of the second prism as white light draw the ray diagram हम दो identical prism को कैसे use करेंगे कि जब उसे light ray finally emerge out होगी तो वो एक white light के रूप में emerge out होगी तो यह आपको recombination of prism से दियावा है recombination of spectrum का question है जब हम एक prism को upward direction में रखते हैं और उसी के सटे हम inverted direction में दूसरा prism रखते हैं तब हमें इस तरह का case देखने को मिलेगा इससे light रे जाएगी bend करेगी diverge होगी यह red light यह violet light यह दोनों इस तरह से diverge होई और यह जब वापस से prism के अंदर जाएगी तो यह दोनों इस तरह से mil करके और इस तरह से निकलेगी यहां से इस तरह से diverge हो जाएगी वाइट light के form में ओके तो how can we place them in an inverted position और यह ही diagram आपको बना देना है ठीक है चलिए यह देखिए to make a narrow beam of white light emerges from a second identical prism after passing through a first prism we can place the second prism in an inverted position with respect to the first prism as shown in the figure given below बस ठीक है चलिए नेक्स्ट केशन देख रहते है draw a ray diagram showing the dispersion through a prism when a narrow beam of white light is incident on one of its reflecting surface यहां पे dispersion of light दिखाना है किस तरह से dispersion होता है उसका draw करना है ray diagram यानि के यह prism है इस पर हमने एक narrow beam डाला वो पहले diverge करेगी वो पहले bend करेगी towards the normal यहां पे आप normal draw करोगे ऐसे तो यह normal इसे जाना था इस तरफ इस तरफ जाना था लेकिन यह bend कर गई normal की तरफ उसके बाद यह disperse out हो जाती है जब यह merge करेगी तो 7 रंगों में बिखर जाएगी इस तरह से यह 7 रंगों में बिखर जाएगी और जब हम इसे यहां पे देखेंगे तो हमें blue, indigo, violet यह pattern हमें दिखाई देगा यहां पे also indicate the order of the color of the spectrum obtained यह color भी आपको show करना है red color, orange, yellow, green, blue, indigo and violet यह pattern आप show करतेंगे इसको आप define भी करेंगे कि dispersion क्या होता है और किस तरह से dispersion यहां पे हो रहा है वह सारी से लिखने के बाद आप डायग्राम बनाओगे look at this the ray diagram showing the dispersion through a prism when a narrow beam of white light is incident is shown below उसके बाद आपको pattern बताते ना है the order of the color of the spectrum obtained is violet, indigo, blue, green, yellow, orange and red starting from the base of the prism to upward base से upward direction में यह pattern दिया हुआ है violet, indigo अगर आप उपर से नीचे लिखोगे तो red, orange, yellow, green, blue, indigo, violet होगा ओके next question देख लेते हैं is the position of a star as seen by us is true position क्या जो हम जो हमें star की position दिखाई देती है क्या वो true position दिखाई देती है तो answer क्या होगा no वो हमें उसकी apparent position दिखाई देती है उसके बाद आपको answer को justify भी करना है तो ऐसा क्यों होता है क्यूंकि due to atmospheric reflection due to atmospheric reflection क्या होता है due to atmospheric reflection star यहाँ पे होता है और जब यह अर्थ के atmosphere में इंटर करता है तो बहुत सारे particles से टकराता है जिसकी वज़ा से यह light जो है वो थोड़ा थोड़ा bend हो जाती है और जब हम यहाँ पर से इसे observe कर रहे होते है तो हमें इसकी position क्या लगती है कि यह यहाँ से आ रही है light तो यहाँ पे star हमें दिखाई देता है तो इसकी apparent position हमें दिखाई देती है बस इसी बात को आपको explain कर देना है look at this जैसे जैसे उपर बढ़ता जाता है air के particles कम होते जाते है यानि कि उसका refractive index low होता जाता है तो जब यहाँ से light आ रही है तो वो ज्यादा refractive index को cross करती ही अर्थ पे पहुंचती है refractive index बढ़ता जा रहा है जैसे ही नीचे आ रही है light refractive index बढ़ता जा रहा है जिसकी वज़े से light bend होती चली जाती है और हमें apparent position दिखाई देती है ओके चलो next question why do we see a rainbow in the sky only after rainfall सिर्फ rainfall के बाद ही हमें rainbow क्यों दिखाई देता है क्योंकि rainfall के बाद कुछ rain drop जो होते हैं वो अर्थ के atmosphere में इस तरह से suspended हो जाते हैं लटक जाते हैं और उस पे जब sunlight परती है तो वो reflect हो करके हमारी आँखों परती है इसलिए हमें हमेशा rainfall के बाद ही rainbow दिखाई देता है इसी बाद को आपको लिख देना है आप चाहो तो वो diagram भी बना सकते हो अच्छा रहेगा बिल्कुल बनाना चाहिए आपको यहाँ पर एक ड्रॉप पना लिजएगा और यहाँ पर sunlight यहाँ से sunlight आ रही है यह इस पर परी reflect हुई तिस्पर्ज हुई और reflection हुआ और तब जाकर गए हमारी आँखों में पहुंचती है और तब इसकी image हमें इस तरफ यहाँ पर दिखाई देती है नेक्स्ट question देख लेजिए वाहिए the color of sky blue यह तो हमने करा दिया है क्यों color sky blue होता है क्योंकि blue color जो होती है वो most scattering होती है most scattering होती है due to shorter wavelength shorter wavelength होने की बचले से blue color most scattering होती है जिसकी बचले से यह ज्यादा scatter होती है हर particles इसको क्या कर देते हैं emit out कर देते हैं जिसकी वज़े से हमें हर जगां blue color ही दिखाई देता है जिसकी वज़े से यही color हमारी आख़्ों पर पहुंचता है और हमें blue color दिखाई देता है जिसकी बात को आपको बना कर लिख देना है तो इसलिए यह shorter wavelength की light को ही scatter कर पाते हैं और blue light का because shorter wavelength होता है वैसे तो अगर आप देखो तो V, I, B ये तीनों की shorter wavelength होती है 400, 450 and blue की कितनी होती है 500 यानि के 400 to 500 की light को ये scatter कर पाते हैं लेकिन हमें violet और indigo color क्यों नहीं दिखाए रहेता है क्योंकि ये हमारी आँखों के लिए के sensitive नहीं होती है जितनी blue color होती है इसलिए हमें sky का color blue दिखाई देता है ओके next question what is the difference in colors of sun observed during sunrise or sunset and noon अब इस दोनों के time में जो color दिखाई देता है sunset, sunrise के time में हमें red color दिखाई देता है और noon के time में हमें white color का सूरज दिखाई देता है तो इस दोनों के बीच में क्या difference है वो बताना है उसे explain करना है तो reddish color हमें क्यों दिखाई देता है क्योंकि शाम के time में, सूरज जादा दूर होता है यह sunset है और यह sunrise का time है तो इस time में इस sun को ज्यादा atmospheric particles को cross करना पड़ता है जिसके वज़े से ज्यादा scattering हो जाती है जो shorter wavelength के particles होते हैं वो scattered हो जाते है और जो longer wavelength के particles होते हैं वही हम तक पहुँच पाते हैं जिसकी वज़ा से आस्मान भी लाल रंग का दिखाई देता है और हमें भी सूरज का color लाल दिखाई देता है क्योंकि बाकी सारे color से scattered हो जाते है तो इसलिए sunrise और sunset के time में radius color का सूरज दिखाई देता है और white light noon के time में दो बाहर के time में हमें white light क्यों दिखाई देती है क्योंकि इस time में सूरज होता है इस time में जो sun होता है वह बिल्कुल हमारे उपर होता है जिसके वज़श कोटी है वह कम होती है कम होती है और यहां पे distance ज्यादा होती है distance ज्यादा उने के någraग ज्यादा होते है और यहां पे list scattering होती है कोई भी partical हो, shorter wavelength या longer wavelength पार्टिकल्स, कोई भी light color हो, shorter wavelength की light हो, या longer wavelength की light हो, दोनों ही कम scattered होती है, सारी की सारी colors बाकी रहती है, इसलिए हमें white color का सूरज दिखाई देता है, क्यूंकि इस condition में list scattering होती है, आप चाहो तो एक point लिखने के बाद आप ये diagram बना लीजेगा, और दूसरा point लिखने के अच्छा marks मिलेगा, otherwise आप इना diagram के भी इसे लिख सकते हैं, look at this answer, during sunrise or sunset, this sun is at a larger distance from the earth, this sunlight has to travel a much larger distance of the atmosphere, so the red color having largest wavelength is scattered the list and reaches to us, hence the sun looks reddish at this time, but at noon, this sun is nearly overhead, the sun lies has to pass through much smaller portion of the earth atmosphere, the scattering is much less, and hence the sun looks white at noon, next question, explain the structure and functioning of human eye, how are we able to see nearby as well as distant objects, ये question फिर से repeated है, अगर आपको question में इस तरह से पूछेगा, तो आपको limit होना जी है ना, कि इतने words में हमें answer करना है, अब इसके लिए आपको structure and functioning थोड़ा थोड़ा करके लिखना होगा, तभी आप इसका भी answer उसमें mention कर पाओगे, नहीं तो अगर इसे आप details में लिख देत एक एक line या दो-दो line जरूर लिखेगा, और अगर आपको ये फूरा question आ जाता है, तो फिर इसको short करना पड़ेगा structure को, functioning तो short है ही, structure को short करना पड़ेगा, cornea है, है ना, सबसे पहले आपको क्या करना है, diagram भी बनाना है, इस तरह का question रहेगा, तो आपको diagram बिल्कुल बनान है, तो आई का diagram चलिए यहां पर एक roughly diagram बना लेते हैं, यह रहा हमारा आई, बहुत अच्छा बन गया है, यहां पर यह जो portion है, यह transparent bulge out जो हो दिख रहा है, हमें वो है cornea, उसके बाद यहां पर होती है iris, इस तरफ होती है iris, तो second part हो गया iris, इसके बीच में यह जो hole होता है, इस hole से light enter करती है, इस hole को हम कहते है pupil, इसके जोस्ट पीछे यहां पर lens लगी होई होती है, crystalline lens लगी होई होती है, जिसे हम eye lens कहते हैं, उसके बाद इस eye lens को पकर के रखती है, ciliary muscles, यहां पर ciliary muscles इसको पकर के रखती है, ciliary muscles में il, single होगा, ठीक है, ciliary muscles, उसके बाद इसके पीच में जो liquid भरा हुआ होता है, जो इसे nutrition प्रोवाइड करता है, इसे हम कहते हैं, aqueous humor, उसके बाद यह जो portion हमें दिख रहा है, इस portion को में भी liquid भरावा होता है, जो कि इस shape को maintain करके रखता है, इसे हम कहते हैं, vitrious humor, vitrious humor, यह थोड़ा सा watery होता है, और यह jelly like होता है, यह shape को maintain करके रखता है, यह क्या करता है, nutrients प्रोवाइड करता है, उसके बाद यहां पर यह जो light इंटर करी, यह अंदर जाती है, यहां से reflection होता है, reflection होने के बाद जो image बनती है, जिस पड़ल पे, जिस portion पे, जिस light sensitive part पे, image का formation होता है, उसे हम कहते हैं, क्या, उसे हम कहते हैं, retina, उसके बाद यहां से इस light को, light signal जो मिला, उसे electrical signal में convert करती है, यह retina में present light sensitive cells, और उस electrical signal को carry करने वाली यहां पे होती है, bundle of nerve fibers, जो कि इसे brain तक ले जाती है, उसे हम कहते हैं, optic nerves, तो इतने नाम आपको लिखने हैं, mention करने, क्यूंकि इतने सारे नाम आपके book में दिये वे हैं, तो इस तरह से आपको eye का structure बनाना है, और यह कम से कम nine parts को आ को पुपिल के लिख देगा, यह transparent bulge होता है, transparent thin membrane होते है, यह iris कि क्या होती है, यह control करती है, पुपिल के size को, पूपिल का क्या काम होता है, regulate करती है, आई में कितनी light enter करनी है उसको control करने का काम करती है आई lens क्या करती है? रिफ्रेक्शन करती है और image का formation करने का काम होता है ciliary muscles आई lens को contract और relax करने का काम करती है distant and nearby vision में ये help करती है aqueous humor का काम मैंने बता दिया vitreous humor क्या करती है? ये shape को maintain करके रखती है रेटी ना उस image को electrical signal में convert करने का काम करती है and optic nerve उसे carry करके brain को पहुंचाती है ठीक है? तो ये functioning भी हो गई और ये structure भी हो गया है ना तो इस तरह से आपको लिखना है look at this काफी बड़ा portion है सबसे पहले आप एक line लिख दोगे human eye के बारे में human eye is one of the most valuable sensitive sense organs that enable us to see the things उसके बाद structure लिखेंगे structure में सारी चीज़ों को हम इस तरह से describe कर देंगे यहाँ पर हम figure बना देंगे अच्छे थे उसके बाद फिर functioning को mention करेंगे retina, optic nerve, auxiliary muscles हो गया functioning लिखेंगे light rays from the object enter through the cornea सबसे पहले light ray इंटर करती है, pupil के थूँ अंदर eye lens पहुंचती है, pupil का काम होता है उस eye lens उस light को regulate and control करना उसके बाद outer surface की जो cornea होती है and eye lens होती है, वो दोनों क्या करती है converge करती है, retina पे जिसकी वज़़ से real and inverted image का formation होता है फिर उस image को light sensitive cells जो होती है retina की वो उस image को पा करके उस light को पा करके activate हो जाती है और activate हो जाने के बाद electrical signal generate करती है, जिसे optic nerve carry करके brain तक पहुँचाती है और फिर brain उसका interpretation करता है, processing करता है और तब ये signal हमें एक उस object के बारे में बताता है कि वो हम चीजों को देख पाते हैं ये चीजे क्या है, ये pain है, ये copy है ये हम sense कर पाते हैं, हमें sense देता है उसके बार second question था कि हम कैसे दूर की चीजों को देख पाते हैं और रादी की चीजों को देख पाते हैं तो ये भी आप answer करोगे, यहाँ पे mention है to see distant object, the ciliary muscles relax and eye lens becomes thin thereby increasing its focal length while viewing nearby object तो इस तरह से हम distant object देखे देखते हैं, और nearby object के लिए क्या करती है ciliary muscles contract होती है making the eye lens thicker and decreasing its focal length thus we are able to see ये काफी important question है इसको आप लोग बहुत अच्छे से practice कर लिजएगा आप अपने recording हर किसी के लिखने का तरीका अलग होता है तो आप अपने recording इसमें से थोड़ा सा compromise कर सकते हो ओके चलो next question देख लेते है when do we consider a person to be myopic और hypermetropic myopic कब कहेंगे जब उसे सिर्फ और सिफ nearby objects clear रहेगा nearby objects clear रहेगा distant object नहीं रहेगा clear तो उसे हम myopic कहेंगे पर hypermetropic कब कहेंगे hypermetropic कब कहेंगे जब उसे distant object clear रहेगा distant object clear रहेगा नजदीक की चीज़े नहीं दिखाए देंगी तब हम उसे hypermetropic कहेंगे diagram का use करके यहाँ पर बताना है कि इसे हम किस तरह से ठीक कर सकते हैं यहाँ पर आप तीनों diagram बनाओगे हो सकता है आपके question में या तो myopic पूझेगा या फिर hypermetropic पूझेगा यह दोनों एक साथ नहीं पूझेगा अगर आपको एक साथ पूझता है तो सिर्फ आप correction वाला diagram बनाएंगे और अगर अलग-अलग पूझता है तो आप तीन diagram बनाओगे ओके चलो यहाँ पर myopia में nearby object clear होता है दूर की चीज़े देखने के लिए हम diverging lens का use करते है that is कौन सा lens होता है diverging lens concave lens तो हम यहाँ पर concave lens का use करेंगे hypermetropia में hypermetropia में हम convex lens का use करते हैं ठीक है चलो next question देख लेते हैं यहाँ पर answer दिया हुआ है look at this यह तरह से आप answer कर देंगे next question explain the reflection of light through the triangular glass frames using label ray diagram hence define the angle of deviation आपको फिर से वही diagram बना देना है reflection किस तरह से होता है सिर्फ reflection को दिखाना है तो एक ray of light गई bend करेंगी सबसे पहले incident ray पढ़ती है तो इस incident ray को हम नाम दे देंगे PE है ना यहाँ पर normal ड्रा करेंगे इस normal पर यहाँ पर जो angle बन रहा है angle of incidence बनता है इस normal को हम नाम दे देंगे n.n- यहाँ पर भी एक normal ड्रा करेंगे इस तरह से m- है ना अब यह light सबसे पहले तो incident होई incident होकर करके इस prism को आप नाम दे तो A, B, C incident होकर करके यह normal की तरफ bend हो गई normal की तरफ bend होगी फिर second surface AC पर फिर से यह refract करेंगी normal से दूर भागेगी है ना तो normal से दूर इस तरफ से भागेगी तो यहाँ पर जो angle बन रहा है अब अगर हम incident ray और emergent ray दोनों को compare करें दोनों को पीछे की तरफ extend करें तो यह कुछ इस तरफ से जाएगी और यह यहाँ पर आगर करके match कर रही है तो यहाँ पर एक angle बन रहा है जो कि हमें यह बताता है कि यह incident ray अपने path से अपने original path से कितना deviate हुई है कितना deviate हुई है यह बताता है उसी angle को angle of deviation कहते है यह आपको define कर दिना है कि if we extend the incident ray and emergent ray the angle between these two days is called angle of deviation this angle of deviation tells us how much an incident ray bends from its original path अपने original path से यह कितना bend हुई है यह ही बताता है angle of deviation यह आपको बता देना है और इस तरह से आप diagram बनाएंगे next question देख लीजिए यह आपका answer look at this next question how can we explain the radius appearance of sun at sunrise फिर से वही question है किस तरह से हम explain कर सकते है why does it not appear red at noon दोपहर के time में red color क्यों नहीं दिखाई देता है क्योंकि यहां पे list scattering होती है because distance ज्यादा होती है ज्यादा distance होने की वज़ा से सारे के सारे color all colors having shorter wavelength scattered away scattered हो जाते है only red color red और orange color का भी दिखता है कभी-कभी है ना only red और और औरेंज दिखाई देता है इसलिए red ही बोला जाता है only red और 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 औरेंज कलर are least scattered जो कि हमारी आँखो तक पहुंचता है और हमें sun कैसा दिखाई देता है reddish चलो यह रहा आंसर और यह डाइग्राम आपको बना देना है नेक्स्ट केस्ट देख लीजिए explain the phenomenon of dispersion of white light through a glass तो आप देख सकते हो कुछ ही portions है इसमें वैसे भी काफी कम topics हैं तो उसी topics से थोड़ा थोड़ा सा language change हुआ है आप देख पा रहे होगे dispersion of white light से एक और question था और फिर सी यह दूसरा question है reflection of light से भी एक और question था तो इस तरह से आप देख सकते हो बस यही possible questions हैं जो कि इस chapter से बन सकते हैं तो इतने को अगर आप अच्छे से practice कर लीजे तो यह आपके लिए काफी है light वाली chapter में आपको numericals में ध्यान देना है myopia का case cup बनता है hypermetropia का case cup बनता है और इन तोनों का numericals हम किस तरह सॉल्फ करेंगे और बागी जो four tables आपको दिये हुए हैं वो tables आप ध्यान में रख दीजिए बस काफी है और इस chapter में बस आप देख सकते हो dispersion of light, scattering of light, reflection of light यह important है है ना? okay, myopia and hypermetropia इसी में है तो फिर इसका भी आप इसी तरह से explain कर दीजेगा और इसका suitable diagram बना देना है dispersion of light का इस तरह से रहे जाएगे reflect होगी यह ना? reflect होगे और disperge हो जाएगी इस तरह से disperge हो जाएगे और यहाँ पर आपको सीधा रखना है तो सीधा पर आपको इस तरह से more करके दिखा देना है कि कौन कौन सी light है ना? तो विब ग्योड नीचे से लिखेंगे V I B G Y O R ओके? चलो नेक्स्ट क्वेशन लास्ट क्वेशन देख लेते हैं यह रहा आपका answer अब go through कर लेंगे नेक्स्ट क्वेशन देखिए how does the reflection takes place in the atmosphere atmosphere में reflection की कैसे होता है यह बताना है why do stars twinkle but not the planets तो reflection क्यों होता है भई? क्योंकि अर्थ के atmosphere में बहुत सारे particles होते हैं है ना? अर्थ के atmosphere में जो particles होते हैं वो move कर रहे होते हैं constantly move कर रहे होते हैं जिसकी वज़े से इसकी जो position होती है वो stationary नहीं होती है यह stationary नहीं होती है stationary नहीं होने की वज़ा से इसके तुरू जो भी object से light आ रही होती है वो object की position भी हमेशा क्या करती है? fluctuate कर रही होती है fluctuation की वज़ा से क्या होता है? कि हमें reflection देखने को मिलता है and this is called atmospheric reflection this is called atmospheric reflection particles का refractive index बढ़ता जाता है बढ़ता जाता है और हमें atmospheric reflection देखने को मिलता है stars twinkle करते है planets नहीं करते हैं क्यों? क्योंकि stars की position जो होती है वो far away होती है बहुत दूर होते हैं जिसके वज़ा से इससे जो light आ रही होती है वो एक point sized light आ रही होती है point sized light आ रही होती है point sized light आने की वज़ा से क्या होता है? कि ये आसानी से refract हो जाती है particles से और आसानी से refract हो जाने की वज़ा से हमें इसकी location हमेशा change होती हुई हमेशा fluctuate होती हुई दिखाई देती है और हमें लगता है कि stars twinkle कर रहे हैं प्लैनेट्स के case में planets जो होते है वो अर्थे के बिलकुल close होते हैं जिसकी वज़ा से larger दिखाई देते हैं और larger दिखाई देने की वज़ा से इसमें से बहुत सारी light एक साथ आ रही होती है जिसमें से push light तो bend होती है लेकिन एक particular light जो होती है वो constantly हम तक पहुँच रही होती है इसी लिए हमें लगता है कि planets twinkle नहीं कर रहे है clear तो इसी के साथ हमारे ये session complete होता है ये रहा आपका answer look at this बस total 30 question थे इसमें I hope आपको कहीं पर कोई दिक्कत नहीं होगी अगर आपको भी भी कोई doubt है तो आप मुझे जरूर बताईएगा चलिए तो मेरे साथ end तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत thank you मिलते हैं next lecture में अब हम लोग हो सकता है तो chapter number 6 जो की bio का portion है वो हम लोग start करेंगे मैं कोशिश करूँगी कि आपका जो meet term exam होने वाला है उससे पहले मैं इसे complete करा दूँ ताकि आपको कोई दिक्कत नहीं तो चलिए इसी wishes के साथ session complete करते हैं तिल दिन तेख केर बाए